जी, Harsh Vardhan जी, मैं पूछना चाहती हूं आपसे कि ये Confusion जो है ये सिर्फ कांग्रेस पार्टी के अंदर है या कांग्रेस पार्टी के अलावा ये इंडिया गठबंधन में भी है कि कौन कहां खड़ा है?
नहीं नहीं नाविका जी, मुझे खत्म करने दीजिए, मुझे खत्म करने दीजिए, मुझे खत्म करने दीजिए। नाविका जी, give me give me 10 second.
ये देश हिंदू, हिंदुत्व का देश है, ये हिंदू राष्ट्र है कि नहीं है? कमलनाथ जी को सुनेंगे तो लगेगा हिंदू राष्ट्र है, सलमान खुर्शीद जी को सुनेंगे तो लगेगा कि हिंदू तो आईसिस और बोको हराम जैसे हैं। अब पब्लिक जो है, क्या उनके लिए ये जानना जरूरी नहीं है कि जो अलायंस वोट मांग रही है वो कह क्या रही है, खड़ी कहां है?
देखिए नविका जी, लालू प्रसाद यादव, मुलायम सिंह यादव और ममता बनर्जी, इन तीन नेताओं की जो पहचान है वो ये देश बहुत अच्छे से जानता है। और इन्होंने अपने आप को कहा है कि हमारे लिए सेकुलर क्रेडेंशियल्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। और मुलायम सिंह यादव जी के राज में तो क्या कुछ हुआ उसकी कहानी आज तक बताई जाती है। लेकिन आज बड़ा महत्वपूर्ण है जब Acharya Pramod Krishnam कह रहे हैं कि कांग्रेस में कुछ बड़े नेता हैं जिनको तिलक और मेरी वेशभूषा से दिक्कत है।
ये भाई पानी पकड़ा देना।
और उसी दिन अलीगढ़ में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कुछ तीन चार बातें कही हैं कल्याण सिंह जी के हवाले से। एक तो देश में अकेली पार्टी है भारतीय जनता पार्टी जिसकी चार राज्यों की सरकार राम मंदिर के नाम पर गई है, बर्खास्त कर दी गई, हटा दी गई। मतलब एक तरह से कहें कि बेहद अलोकतांत्रिक व्यवहार किया गया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर से नहीं हटी। कल्याण सिंह ने कहा था कि हम राम भक्तों पर गोली नहीं चलवा सकते, कुर्सी जाए तो जाए। लाल कृष्ण आडवाणी रथ यात्रा लेकर निकलते हैं तो उसी राम मंदिर के लिए तो बिहार में रोक लिया जाता है। लालू प्रसाद यादव उसके नायक हैं, लाल कृष्ण आडवाणी इसके नायक। आज अगर नरेंद्र मोदी जब देश के अलग-अलग हिस्सों में जो हिंदू आस्था के केंद्र हैं उसके पुनरुद्धार की बात होती है तो एक नायक के तौर पर दिखते हैं। महारानी अहिल्याबाई होलकर के बाद काशी विश्वनाथ धाम के पुनरुद्धार का काम कर रहे हैं। महाकाल लोक, मथुरा, प्रयाग का शानदार कुंभ, वो सारी चीजें इसके साथ जुड़ी हुई। और अब आप कांग्रेस को और सब छोड़ दीजिए, आचार्य जी जो कह रहे हैं मैं उसको एक लाइन कह के अपनी बात खत्म करता हूं, स्थापित हो जाएगी। वैसे मैं निजी तौर पर मानता हूं कि खड़गे जी ने बहुत अच्छी CWC बनाई है, जितनी उनकी सीमाएं हैं, जितनी उनके पास उपलब्ध मानव संसाधन है। लेकिन मेरा यह भी मानना है कि अगर Acharya Pramod Krishnam जैसे व्यक्ति को वो रखते CWC में तो शायद उनकी बात का वजन बढ़ता। लेकिन आप सोचिए कैसे रख लेते आचार्य जी को। कांग्रेस के प्रवक्ता पहले दिन से योगी आदित्यनाथ को उनके पूर्व नाम अजय बिष्ट से बुलाते हैं। और आप कल्पना कर सकती हैं कि किसी भगवाधारी को, किसी तिलक वेशधारी को, और ये छोटी बात नहीं, मैं इसीलिए इतनी बातें कहने के बाद आखिरी लाइन में ये बोल रहा हूं कि योगी आदित्यनाथ को उनके संन्यास पूर्व नाम से बुलाते हैं, ये भावना है। तो आचार्य जी जो कह रहे हैं और जो वो करते हैं उसमें साम्य दिखता है, जनता बहुत स्पष्ट तौर पर देख रही है।
आचार्य जी, क्या ये सही है? आप, आप सर हिला रहे थे तो मैं पूछना चाहती हूं, ये अजय बिष्ट कहना योगी आदित्यनाथ को, क्या ये बताता है कि किस तरह से हिंदू धर्म की तरफ कांग्रेस का झुकाव है, और क्या इसीलिए आपसे भी परहेज है?
एक्चुअली नाविका जी दो एक्चुअली नाविका जी दो बातें हैं। प्रत्येक व्यक्ति ना किसी माँ के पेट से जन्म लेता है, एक परिवार में जन्म लेता है, उसकी एक जाति होती है, उसका एक परिवार होता है। लेकिन हमारे यहाँ हिंदू शास्त्रों में आदि शंकराचार्य <clears throat> के बाद में एक परंपरा स्थापित हुई, वो संन्यास की परंपरा है। उसके बहुत विधान है, बहुत विधि विधान है, कैसे संन्यास दिया जाए, संन्यास की दीक्षा के कई विधान है, साधु कौन है, संत कौन है, संन्यासी कौन है, स्वामी किसे कहा जाएगा, आचार्य कौन है, बाबा कौन है, ये पीठाधीश्वर कौन है, महंत कौन है, कोतवाल कौन है, है ना, गद्दी नशीन किसे कहा जाएगा, मठाधीश किसे कहा जाएगा, आचार्य कौन होगा, आचार्य महामंडलेश्वर कौन होगा, ये बहुत सी बात, शंकराचार्य कौन होगा, रामानुजाचार्य कौन होगा, रामानंदाचार्य कौन होगा। तो ये हिंदू धर्म के और हमारी धार्मिक परंपराओं का एक बहुत एक विस्तृत विषय है, जिसके जानकारी के अभाव में कुछ लोग इस तरह की बातें कर देते हैं। जैसे कि योगी आदित्यनाथ जी को उनके पुराने नाम से पुकारना, तो कहते हैं साहब संविधान तो ये अधिकार देता है। भाई संविधान अपनी जगह है, लेकिन संविधान ये भी अधिकार देता है कि धार्मिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है। अब जैसे हमारे श्री कल्कि धाम आश्रम के भीतर मंदिर बन रहा था, 2016 में उस पर पाबंदी लगी, तो मैंने कहा भी ठीक है, सरकार का आदेश है, इसको माना जाएगा, लेकिन मैंने उच्च न्यायालय में उनकी शरण में मैं गया। सात साल से वो लड़ाई लड़े लड़ते लड़ते, और बड़ी खुशी की बात है कि माननीय इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने कल्कि धाम के मंदिर के निर्माण पर लगी रोक को हटा दिया, सिरे से खारिज कर दिया कि भाई किसी के फंडामेंटल राइट्स को आप किसी आशंका की बुनियाद पे रोक नहीं सकते। उसमें तत्कालीन सरकार ने लिखा था क्योंकि संभल का जो एरिया है वो मैक्सिमम मुस्लिम पॉपुलेशन है, इसलिए मुस्लिम बाहुल इलाके में इतना भव्य मंदिर जो अक्षरधाम की तरह मंदिर है उसे नहीं बनाया जाना चाहिए।
जी।
ये एकदम वाहियात बात थी। और मज़ेदार बात यह है कि जबकि कल्कि धाम को बनाने के लिए एफिडेविट दिए गए कम से कम सैकड़ों मेरे मुस्लिम सपोर्टर्स जो थे, बल्कि वो जब मुझे मिलते हैं तो कभी गुरुजी आदाब नहीं कहते हैं, गुरुजी अस्सलाम वालेकुम नहीं कहते हैं, गुरुजी नमस्ते नहीं कहते हैं, वो वो कहते हैं, वो जो देखिए, दो बातें बड़ी साफ कर देना चाहता हूं।
तो कौन सी सरकार ने लगाई थी ये पाबंदी? नहीं, कौन सी सरकार ने लगाई थी पाबंदी?
संभल के जितने मुस्लिम लोग हैं वो चाहते थे कल्कि धाम का मंदिर बने, लेकिन सरकार ने पाबंदी लगाई, कुछ गलत तथ्यों के आधार पर लगाई। अखिलेश जी की सरकार थी 2016 में, उन्होंने पाबंदी 6 नवंबर 2016 को पाबंदी लगाई। अब प्रश्न ये पैदा होता है कि जानकारी के अभाव में कुछ गलत काम हो जाते हैं। मैं ऐसा नहीं कहना चाहता हूं मैं उनको भी दोष दूं कि उन्होंने मेरा मंदिर जान के रोक दिया, ना, हो सकता है उनको जानकारी ऐसी दी गई हो। ऐसे ही कांग्रेस पार्टी के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जिनको ये मालूम नहीं है कि धर्म गुरु का पहला जो नाम है वो वो क्यों होता है और बाद का क्यों होता है। गुरु एक नाम देता है। मेरा भी पुराना नाम है, मैं भी मैं भी एक परिवार में पैदा हुआ, मेरी भी एक जाति हो, मैं लेकिन जब मैं साधु हो गया, जब मैं संत हो गया, है ना, साधु और है, संत और है, आचार्य और है, पीठाधीश्वर और है, कितनी, अब इसके लिए तो एक अलग डिबेट करनी पड़ेगी, शायद Harsh Vardhan Tripathi जी जरूर जानते होंगे। अब देखा क्या कि सारे साधु जो हैं, कांग्रेस पार्टी के भीतर कुछ लोग हैं जिनकी प्रॉब्लम यह है कि जैसे ही साधु देखोगे तो वो सोचेंगे भाजपा का है, ठीक है। अब पहले सोचते थे साधु भाजपा के हो गए, अब सोचते हैं जो हिंदू कह रहा है, हिंदू शब्द का प्रयोग करा, ये भाजपा ही होगा। अरे भाई, हिंदू भाजपा की बपौती नहीं है, हिंदुत्व भाजपा।
राजकुमार भाटी जी।